प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आप पहले ये वीडियो देखते हैं और हम इसके बारे में बात करेंगे जैहिंद जैभारत मुझे ये बताएं मुझे बताएं मुझे बताएं के एलेक्शन कैसे चल रहे हैं आपने वोट डाल लिया मैंने वोट डाल लिया है और अलक्शन हमारे यहां बड़ी शान्ती के साथ बड़े पुरामन तरीके से इस बार जितनी शान्ती के साथ अलक्शन हुआ है शायद मेरी जिन्दगी में मैंने कभी नहीं देखा बिलकुल खामुशन के साथ सब कुछ हो रहा है कोई किसी तरह का वाद विवाद नहीं है और बिलकुल अमन के साथ हो रहा है सब कुछ ऐसे ही होना भी चाहिए लेकिन मौलाना सब एक ख़बर हमने ऐसे भी सुनी थी के कुछ हिजाब में या बुर्के में कुछ लेडीज गई थी तो उनसे का गया चेहरा देखा हो ताक कि आईडी कार्ट के साथ मैच किया जा सके उनके आईडी कार्ट को और उनकी शकल को कि व बयान दे रहा है उसकी नियत पर कही न कहीं सवाल था सवाल ये है कि सिर्फ हिजाब ही क्यों जो हमारी बहने हमारी माताएं हिंदू या सिक या किसी भी रिलिजन से हो वो जो पल्लू लेकर आती हैं आप उनका भी चेहरा देखिए सिर्फ हिजाब का नाम लेकर बयान देना ये कही न कहीं उनकी नियत पर शक था वो चुनाओं को कहीं न कहीं हिंदु मुस्लिम करना चाहते थे इस तरीके से जो उन्होंने बयान दिया है तो उस पर कुछ बाते हुई असद्दी नवेसी ने भी कहा हमने भी कहा कि भई ये सिर्फ हिजाब वाली औरतों को कहना गलत है आप ये कहिए कहसाब जो भी परते में औरत आए उसका चेहरा मैच कर लिए और इतना इतनी इजाज़त तो है कि अगर महा लेडिस पुलिस है जो खहरा मैच करें उसमें क्या दिक्कत है इसमें कोई बुराइगी नहीं नहीं है दूसरे यह है कि देखे जिसको फर्जी वोट करना होगा तो आजके वقت में चुके सब डिज़िटल है आजके वकत में सब को ये इतना आसान नहीं है तो वो ऐसा तो है नहीं बगेर किसी के मिली बगत करेगा जाहिर बात है कोई ना कोई कंडिडेट या कोई ना कोई उसके पीछे खड़ा होगा तब वो कर पाएगा अकेला आदमी अपने दम पे फर्जी वोट नहीं कर पाएगा पहले तो होता था जब वीवी पैड से होता था परचियां बनती थी और बाकाईदा महर लगती थी जाके वो उस वक्त में चल जाता था मामला किसाब ये कौन है कि ये फलाहें परचिये हैं हाँ जी है बात खत्म अब वैसा नहीं है अब तो सकती है इस मामले में और होनी भी चाहिए फर्जी वोटिंग तो रुकना भी चाहिए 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 वो किसी की भी तरफ से हो खबरे तो ये भी आई हैं कि कंडिडेट ने खुद जाकर कुछ फर्जी वोट डाले हैं और बाख़एदा फिर पॉलिंग बोट के बाहर जो है तमाशा भी हुआ है हाई हाई के नारे भी लगे हैं मुर्दबाद के नारे लगे हैं और बहुत कुछ हुआ है तो ये तो नहीं थी हिजाब को लेकर इसलिए मैंने अपसे पूछा और वैसे जो पलू लेके जाते हैं उनका चेरा देखना तो असान होता है पलू उन्होंने एक मिन में हटा दिया ने शिकायत भी नहीं की अगर कोई पलू लेके गया था लेकिन बारहल हिजाब वालों ने या बुर कास करने जाते हैं जो निदारी है जी ने बिलकुल हक है असल में क्या है ये शोर मचाने वाले भी लोग वही हैं जो हिजाब के नाम पर बात करने वाले लोग हैं यही शोर मचाने वाले लोग हैं और जो जिस तरीके से ये लोगों के बैनात दिखाते हैं ये बैनात भी उन को कह सकते हैं पैसा दे कर उनसे कहा जाता है आप इस तरह के बयान दो हैं हमारे मुलक में इस तरह के लोग भी है जो पैसे की वज़ा से रेलियू में भी चले जाते हैं जो पैसे की वज़ा से बीड़ इकटी कर लेते हैं जो पैसे की वज़ा से उल्टे सीधे बयान दे देते वह सबी हो सकते हैं ज्दूश्तान में वो सभी जगा हो सकते हैं जरूरी ने कि २हीं सान पाइस कर दो पाइखा होते हैं तो हूं जी कभी एक इंटर्व्य आया किसी टीवी चानल पर आप उन्होंने कहा की अपने आपको बताया कि वह तरह से उतार हैं, उनको बढ़ा वो नॉर्मली जैसे लोग पैदा होते हैं, तो उस तरह से नहीं हैं बलगे वो उतार हैं और वो आएं हैं दुनिया में काम करने के लिए कर आप अगरी करते हैं उनकी इस बात से? नहीं मैं तो एगरी नहीं करता हैं, देखे, मैं आपको बड़ा आजीब सा वाखिया बताता हूँ, हमारे यहां एक प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे चंदर शेखर जी, उनका दिहान थो गया है, तो जिस वक्त वो प्राइम मिनिस्टर बन गए, तो पंजाब केसरी में उन के पेशानी पर एक लकीर देखता था, और मैं उससे महसूस करता था कि यह बच्चा बड़ा होकर कुछ ना कुछ बनेगा, मोदी जी को अपने आम में आज उतार नजर आ रहा है, यह पहले गुजरात के सी एम भी रहे हैं, उससे पहले पार्टी में पददिकारी भी रहे ह हैं, चाई भी बेची है, जैसा वो कहते हैं कि हमने चाई भी बेची है, रेलवेज टेशन पर, तो उस वक्त तो उतार नजर नहीं आया किसी को, ना उनको नजर आया, ना किसी और को आया, आज जब देश के प्राइम मिनिस्टर बन गे, उपर वाले ने उनको नमास दिया, और दो-दो टरम रहे गए, और इस बार देखे क्या होता है, हो सकता है, इस बार भी आ जाएं, तो अब उनको उतार होता क्या है, देकि ये कुछ चीज़े ऐसी हैं, मैं किसी पर कटाक्श नहीं कर रहा हूं, लेकिन इसलाम धरम को छोड़कर और तमाम धरमों में अंधवक है, विक ये सथे अधान पर गरहा का जाता है, तो आदोब उसी को एक कह देता कि सहाब ये भगवान है मेरे लिए, अगर किसीने किसी की कोई मदद करती मेरे लिए ये तो बगवान है, ये अन्दभक्ति जो है इस अंदभक्ति की कारण कुछ भी हो सकता है, मैं महसूस कर र मा जी का हरन कर लिया था उस रावन को भी अगर पूजा जा सकता है अगर हमारे देश हिंदुस्तान में गोड से जैसे आदवी के मंदिर बन सकते हैं जिसने मात्मा गांदी जी को शहीद कर दिया तो मैं समझता हूं कि नर्दर मोधी जी का बगवान मान लेना उनके मंदिर ब लोग इनके बक्ति करना शुरू करते हैं फिर इनके मंदिर बनना शुरू हो जाएंगे ये बड़े पुजारी हो जाएंगे या जो भी वेराल कुछ भी हो सकता है इस देश में कुछ भी हो सकता है आपके ख्याल से इसलाम में ये सारी चीज़े नहीं है नहीं इसलाम में त देखकर इसलाम को जानने की कोशिश करते हैं वो कहते हैं कि नहीं देखो जी इसलाम में तो गबर की पूजा भी होती है, इसलाम में तो चोथा, पांचवा, दसवा, तेरवा और पता नहीं क्या क्या होता है, हाँ बिल्कुल होता है, लेकिन वो इसलाम में नहीं मुसल्मान मे دیکھے گا وہ اسلام کے بارے میں کچھ بھی خیال پیدا کر سکتا ہے اپنے من میں کچھ بھی کہہ سکتا ہے کہ پھر دیکھو اسلام میں تو یہ بھی ہو سکتا ہے حالانکہ وہ اسلام نہیں قبر کی پوجہ کرنا قبر پہ جا کے سجدہ کرنا چادر چڑھانا ان سے منتیں مانگنا اسلام میں تو نہیں یہ چیز اسلام نے تو اس کو باقی بیدت کا ہے حرام کا ہے لیکن کر رہے ہیں مسلمان اسلام نے شراب کو حرام کا ہے لیکن پی رہے ہیں مسلمان اسلام نے زنا کو حرام کا ہے لیکن کر رہے ہیں مسلمان तो ये जो सारी चीजें ये इसलाम के बिलकुल खिलाफ हैं लेकिन मुसल्मान कर रहा है इसलिए मैं बार बार कहता हूँ मैं अपने देश के चैनल बार बैठ कर भी इस बात को कहता हूँ और मैं आपसे भी कहरा हूँ के इसलाम को कभी भी मुसल्मान के आमल से तोलने की कोशिश ना करें अगर करेंगे तो फिर यकिने उसमें बहुत सारी बुराईया आपको नज़र आए ही इसलाम को कुरान से हदीछ से फिका से जन चीज़ों को इसलाम कहा गया है उन चीज़ों से अगर OM patron देखा जाए तो फिर इसलाम की सही तब्रूर नज़र आएगे और यही है कि को पढ़कर इस्लाम को देख कर सुनकर लोग बड़े बड़े लोग बड़े साइनटिस्ट बड़े डॉक्टर बड़े इंजीनियर बड़े फळासपर जो है अपने धर्मों को छोड़कर इस्लाम को खबूल कर रहे हैं और हमारे यहां तो एक बहुत बड़े चैनल ने इस बात को सुविकार किया है कि 2015 से लेकर अब तक 13,00,00 लोगों ने इसलाम खबूल कर लिया हिंदुस्तान में बाहर कितने निकल गए उनका बताए इसलाम से बाहर जो चले गए जिसने इसलाम छोड़ लिया उनकी तादाद ने इसलाम को छोड़ने आदाद ने उन्होंने ये कहा कि जो हिंदु धरम में आए हैं वो सिर्फ 30,000 हैं अब वो 30,000 लोग कौन हैं वो इसलाम से आए हैं या किसी और मधभ से आए हैं ये तो फुलास नहीं किया उन्होंने लेकिन हाँ इसलाम को मानने वाले 13,000 लाग जरूर बताए हैं सोरी 30,000 लाग जरूर बताए है कैर वो भी तादाद पता होनी चाहिए कि बाहर कितने निकल गए हैं दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंतक देखा होगा और आर्जु काजमी और साजे रशीदी के बीच में हुई ये पुरी डिबेट आपको काफी पसंद आए होगी और इस वीडियो में आपको काफी ज़्यादा मज़ा भी आएगा जहां पे आपने देखा आर्जु काजमी के सवालों में फस्ते नजर आए मुलाना सबसे पहले अगर हम बात करें वोटिंग की तो जैसे कि आपने देखा मुलाना ने अपना वोट डाल दिया और बात की बुर्खे के ओपर जो शोर मचा हुआ है कि बुर्खे के नीचे से नगमा नहीं नाजिम निकल रहा है जैसे कि मुलाना ने का कि सब का चेक होना चाहिए जैसे कि मुलाना ने का इसलाम मख़ब को चोड़के बाकि सब धर्मों में अन्थबक्ति है चाहे वो हिंदूजम हो यानि सनातन धर्मों सिखिजम हो या क्रिस्चैनिटी हो जैनीजम हो चाहे बुदीजम हो सब में जो है अन्दबक्ति है इसलाम को छोड़के मैं बताना चाहूँगा मुलाना जी अगर आप कही मजार ये दर्गाव में जाओगे ना तो सबसे ज़्यदा अंधबक्ति आपको वहाँ दिख जाएगी वहाँ पे लोग क्या क्या करते है और क्या क्या होता है तो आप कम से कम सनातन धरम के उपर या बाकी धरमों के उपर तो कमेंट नाई करिए क्योंकि सनातन धरम एक ऐसा धरम है जो बिल्कुल साइन्टिफिक है सनातन धरम में एकदम साइन्स हैं लॉजिक्स हैं चमतकार की कोई गुंजाईश नहीं है और हमारे जितने भी वेध हैं उपनिशिद हैं जितने भी किताबे हैं जितने भी धरम गरंथ हैं वो सब कहीना के लॉजिक पे हैं कहीना के लिखे गए हैं और उसके परमान मिले हैं और कहीना के वो साइन्टिफिक हैं हमारी कोई भी किताब आस्मानी किताब नहीं है और ना ही हमारी कोई किताब ये सिखाती है कि कमर पे आप बॉम बांदो और कहीं भी जाके उड़ जाओ चाहे वो मस्जिद हो मंदिर हो और आपको जन्नत मिलेगी हमारे यहां पे ऐसा कोई लॉजिक नहीं है तो आप कम से कम हमें ये ना बताएं कि कौन सा धर्म लॉजिकल है सैंटिविक है या कौन सा नहीं है और किसमें अंदबक्ती है या नहीं है वो कम से कम मुलाना जी आप तो अपने मुपे ताला लगा दी दिये और जैसे कि आपने देखा कि आर्जुक आजमी ने भी मुलाना की टांग खींची जैसे मुलाना ने कहा कि पतानी 13 की 30 लाख लोग मुस्लिम बने इस साल पर मुलाना जी को जाके डेटा चेक करना चाहिए कि कितने सारे लोग इस साल एक्स मुस्लिम बने दुनिया भर में लोगों ने इसलाम को छोड़ा है और दुनिया भर में करोड़ों लोग इस मख़ब को छोड़ रहे तो इसके बारे में मुलाना किया काएंगे अगर इसके बारे में मुलाना के बसको जवाब है तो हम चाहेंगे मुलाना हमें जरूर जवाब दे तो आशा करता हूं वीडियो